बिस्मिर्मारेम अस्सालामुलेकूम आज हम बना रहे हैं बिल्कुल मज़ेदार स्टॉंग टी जिसके लिए हमने लिए हैं चीजे चार से पांच लॉंगे हमने लिए हैं दो से तीन छोटे छोटे से टुकडे दार चीनी के हमने लिए हैं 4 टेबल स्पून चीनी हमने लिए हैं थोड़ा सा बिल्कुल गुड़ हमने लिए हैं देख सकते हैं आप ये गले की सफाई के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है थ्री टेबिल स्पून हमने पत्ती के लिए हैं दो गलास पानी हमने लिया है सबसे पहले हम पानी डालेंगे पतीली के अंदर सबसे पहले चूले पर रखें इसको बॉय लाने तक इसका इंतजार करेंगे उसके बाद हम इसके अंदर बाकी चीजे भी आइट करते जाएंगे चाय में बॉय लाना शुरू हो चुका है सबसे पहले हम इसके अंदर चीने डालेंगे अब गुड़ जा लेंगे ये चाय बहुत ही जादा मज़ेदार होती है कम चीजों से बनती है और इससे आपके गले को भी फायदा होता है सीने को भी फायदा होता है और इस बदलते मौसम में जो आपकी आवास पर फर्व पड़ता है इससे ये नुकसान भी आपका काफी हद तक गला आपका ठीक हो जाता है अब हम अपनी लौंगे और इलाइची को इसके अंदर डाल के अपने हाथों के मदद से उटेंगे अपनी चाय के अंदर अब हम पत्ती शामिल करेंगे और पांच मेंद तक चाय को बिल्कुल दम पे हलके जूले पर पकाएंगे अब हम इसके अंदर अपनी कुटी हुई चीज़े शामिल करेंगे और इसे बिल्कुल पांच मिन तक दम पे हलके चूले पे पकाएंगे अब हम इसके अंदर दूद एट करेंगे दो मिन तक चूले इसका फुल रखेंगे दो मिन तक फुल चूला रखेंगे इसका और उसके बाद हम इसको पांच मिन तक फिर दम पे पकाएंगे फुल चूले पे पकाएंगे दो मिन तक जब इसके अंदर अच्छे से बॉयल आने लगेगा दूद हमारा जो हमने डाला है इसके अंदर वो पकने लगेगा फिर हम इसका चूला फ्लो कर देंगे इसे बिल्कुल दंपे पांच मिनट तक पकाएंगे चाय हो चुकी है हमारी बिल्कुल रेडी अब हम इसको निकालके आपको दिखाते हैं कि ये कैसी बनी खुजबू तो इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही है हमने इसके अंदर जो लॉंग और दार्चीनी कुट कर डाली है उसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुजबू आ रही है और गुड़ की चाय वैसे बिल्कुल रेडी अब आप हमें ये बताईए कि हमने ये वीडियो पसंद आए तो आप हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो को आगे दुसरों के साथ शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में अमारे घल्ती को टाही और तारीफ को लिखते भीज़सकता है यह चाय इतनी ज्यादा बेल बी और सीनवी से बहुत जादा साफ होने लगता है और उसके अलावा हर तरह की ठकावाट और दर्द को भी ये चाय को दूर कर देती है। इसके साथ ही हम अपनी वीडियो को खतम करते हैं अल्लह हाफिज नेक्स वीडियो के साथ मुलब्वाध होती है दौाओं में याद रख्ये इसके लावा आप हमें फैस्बुक पे लाइक और फालो एंड लाइक कर सकते हैं यूट्यूब पर लाइकन फॉलो कर सकते हैं शक्रिया अल्ला हाफीज